हेलो फ्रेंट्स तो स्वागत आप सबका एक बर फिर से मेरी यूटूब चनल दीप अकांटिंग पर और आज इस वीडियो में हम सिखने वाला है कि किसी भी पैन नंबर को देखकर आप कैसे पहचानेगा कि वह पैन नंबर किसी कंपनी का है या किसी पार्टनर्सिप फर्म का है या किसी इंडिवीजवल का है या फिर हुएफ का है तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं यह एक्सल सीट में हम आ रहे हैं इसमें आप देख सकते हैं यहां पर पैन नंबर लिखा हुआ है और यहां पर उसका स्टेटस लिखा हुआ है तो यह चीज़ हमको कैसे पता चलिए कि कौन सा पैन नंबर का क्या स्टेटस है तो सबसे पहले हम यहां पर एक फर्मॉला लगाते हैं तो उसको मीड यहां पूछ रहा टेक्स्ट हम यह ले लिए उसका यहां पूछ रहा अस्टार्ट नम अगर आपको लेफ्ट राइट यह मीड फर्मॉला के बारे में जानना है तो आप मेरा प्रिविएस वीडियो देख सकते हैं उसका डिस्क्रिप्शन में भी हम लिंक डाल जाएंगे और आई बटन में भी डाल देंगे वहां से भी देख सकते हैं कि इस फर्मॉला का यूज कैसे क्या जाता है यहां पर पूछ रहा स्टार्ट नम हमको मतल केलडा nation कर लेता है यहां पर देखे चौथा नमबर में जो है यह लेद समको में को फोर्फ डिजिट देखना है फोर्थ वहला जो एलफाबेट है वह देखना है इसका फॉछ लूप P, P है, यहां P निकल गया, इसका क्या है? H, इसका में F है, F इसमें C है, तो C, तो P जो होता है P से होता है proprietor आप समझ सकते हैं तो यह जो pen number अगर किसी का pen number में अगर fourth जो alphabet है यह वो P है तो आप वहाँ पे समझेगे कि वो एक individual का pen number है जैसे कि हम लोग जो होगा है हम आप लोग अपना pen number में चेक की जाएगा वहाँ पर फोर्थ जो character होगा वो P होगा तो समय लिजे वो जो है individual का है अगर आप बात करें कि किसी partner सिर्फ firm है तो partner सिर्फ firm जो है उसका fourth digit F होता है F से firm तो यह हो कि आप firm के लिए partner सिर्फ firm में इस यह C है अगर C है तो वो company को company को दिखाता है अगर H है तो वो हमको HUF के बारे में बताता है Hindu undivided family अगर आपको जानना है कि HUF क्या होता है तो हमको कमेंट करके पूछे हम इसके बारे में एक separate वीडियो ले आपके बता देंगे कि HUF pen card कैसे बनता है और उसको उसका benefits क्या क्य होता है तो आसा करता है यह वीडियो हम जो में जो भी हम बताएं वह आपको समझ माया होगा अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट सेर और सब्सक्राइब करें